नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सृष्टि राय। ब्रेकिंग नाउ में इस वक्त की बड़ी खबर, अडानी मामले को लेकर Lok Sabha और Rajya Sabha में विपक्षियों द्वारा जमकर नारेबाजी के बीच सदन को 7 फरवरी सुबह 11 बजे तक स्थगित कर दिया गया है। इस बड़ी अपडेट पर खास बातचीत के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, क्या खास अपडेट है?
देखिए, जो आज संसद में हुआ ये विपक्षी पहले से तय कर चुके थे। सवेरे सवेरे इन लोगों की ऑल जो विपक्षियों की पार्टियों की जो लीडर्स थे वो मिलते हैं और इन्होंने पहले ही बता दिया कि संसद को चलने नहीं देना है। तो जब आपने ये तय कर लिया है कि संसद में काम नहीं होगा, संसद में कोई चीज की चर्चा नहीं होगी, बजट पर चर्चा नहीं होगी, किसी चीज पे कोई काम नहीं होगा, हम हंगामा करेंगे, हम चलने नहीं देंगे, तो फिर आगे कोई बात की कोई बात ही नहीं है। आप चाहते नहीं हो कि भाई अडानी के ऊपर बहस हो, आप चाहते नहीं हो कि भाई आपके जो है कच्चा चिट्ठे खुल जाए, आपके दावों के जो है वो पुर्जे पुर्जे उड़ जाए। क्या कर रहे हैं ये लोग? ये टेलीविजन के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से आप मीम्स बना रही है कांग्रेसी और वामपंथी, आम आदमी पार्टी, ये तमाम लोग क्या कह रहे हैं। मैं सवेरे सवेरे देखा प्रधान कांग्रेस पार्टी का नेशनल स्पोक्स पर्सन वो टेलीविजन पे आ रहा है कि देखिए तो बड़ा गंभीर मसला है, 130 करोड़ लोगों के पैसे की बात है, बैंकिंग सिस्टम खत्म हो जा रहा है, LIC खत्म। भाई आपको किसने ये हक दे दिया? क्या आप इस तरह का तमाशा करें, लोगों के अंदर आप भ्रम की स्थिति पैदा करें? इस बात का कोई जवाब देगा कि जो इन्वेस्टर्स, जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स इस तमाशे की वजह से, इस बेईमान और शॉर्ट सेलर, एक फ्रॉड जो हिंडनबर्ग है, उसके रिपोर्ट के आधार पे आपने इतना बड़ा तमाशा किया कि अडानी के शेयर्स जो डाउन हुए उसमें जो स्मॉल इन्वेस्टर होंगे, जो मिडिल क्लास होगा, उसको जो नुकसान हो रहा है उस नुकसान की भरपाई कौन करेगा? ये राहुल गांधी करेगा, या संजय सिंह करेगा, या सोनिया गांधी करेगी? आप, आपने राई का पहाड़ बना दिया, तमाशा क्रिएट कर दिया है। सरकार कह रही है डिस्कशन करना है, डिस्कशन कीजिए, लेकिन आप उससे भाग जा रहे हो। कल सरकार ने कहा कि ठीक है, हम यहां पे बातचीत करने के लिए, आपको डिस्कशन करना ही नहीं है। क्यों डिस्कशन नहीं करना है? क्योंकि आप जो आरोप लगा रहे हो, जो आपकी जो लोकस स्टैंड आई, ये कोई बताएगा कि हिंडनबर्ग के खिलाफ जो है वह एफबीआई जांच कर रही है? जो न्यूयॉर्क में जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके तहत आने वाली चीजों के ऊपर Hindenburg के ऊपर बाकायदा ये लगा हुआ है, रोक लगा हुआ है कि आप कोई इस तरह के हिट जॉब नहीं करेंगे, कोई रिपोर्ट नहीं छापेंगे। आप दूसरे, आप देखिए कि आपने एक, एक चीज के लिए वैसे विपक्ष को जो है बधाई दे देना चाहिए कि आज की तारीख में टॉप टेन रिचेस्ट लोगों में जहां अडानी दुनिया के सबसे रिचेस्ट व्यक्ति थे, आज टॉप टेन में एक भी हिंदुस्तानी नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि ये विपक्ष नहीं चाहता है कि हिंदुस्तान आगे बढ़े। तो इसके लिए एक मुबारकबाद कि भाई सारे हिंदुस्तानी जो है टॉप टेन जो रिचेस्ट मैन की जो लिस्ट थी उसमें से हिंदुस्तानी बाहर निकल गया। खैर, अब आते हैं इस मसले के ऊपर कि आपने ये जब ये तय कर लिया कि भाई संसद चलने ही नहीं देना है, भाई जा क्यों रहे हो फिर? बजट के ऊपर काम नहीं होगा, बजट के ऊपर और बड़ी शातिर तरीके से बजट के ऊपर सोनिया गांधी से बहस करवा, एक स्टेटमेंट दिलवा दिया गया और पीछे से आप लोग ये कह रहे हो कि भाई हम संसद नहीं चलने देंगे। तो आप डेमोक्रेसी के ऊपर प्रहार कर रहे हो। ये पिछली बार कब हुआ था? ये विपक्ष का चरित्र हो गया है। ये विपक्ष हिंदुस्तान के लिए हानिकारक है, ये खतरनाक, ये तो पाकिस्तान से भी ज्यादा खतरनाक लोग हैं, ये चीनी हमले से भी ज्यादा खतरनाक लोग हिंदुस्तान के विपक्ष में बैठे हुए। पिछली बार किस चीज के लिए हंगामा कर रहे थे ये कि मेरे फोन में वायरस है, हैं? यही कह रहे थे ना। वो कौन सा एक वायरस आ गया था, उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में भी हर जगह कहां कहां तमाशा नहीं किया। और सब लल्लू पंजू, every Tom Dick and Harry they were saying कि भाई हमारे फोन में भी है, हमारे फोन में भी है। जांच हुई, सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट गई, किसी के फोन में कुछ नहीं निकला। और आप ये तमाशा कर रहे थे कि जासूसी करवा रहे हैं अमित शाह, जासूसी करवा रहे हैं। क्यों भाई? तो कोई बाहर विदेश में कोई रिपोर्ट आई कि वहां जो है वो उस तरह की इजरायली वायरस जो है हर जगह घुसा हुआ है। तो ये तमाशा आपने पहले किया, कुछ हासिल नहीं हुआ, आपने देश से माफी मांगा। ये जो टैक्स पेयर का जो पैसा खर्च हो रहा है, ये संसद चलाने में पैसे खर्च होते कि नहीं लगते? इनके तनख्वाह को काटना चाहिए। ये लोग बेगैरत किस्म के लोग हैं, ये हर बार झूठ बोलते रंगे हाथ पकड़े जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये फिर अब ये Hindenburg के रिपोर्ट के ऊपर क्या है, उस रिपोर्ट के ऊपर में भाई उस रिपोर्ट के में ऐसी क्या चीज है कि जो पहले से लोगों को मालूम नहीं थी? ऐसी क्या चीज थी इस रिपोर्ट में जिसमें विपक्ष को लग रहा है कि भाई इसमें LIC का पैसा डूबता चला जा रहा है? ये तमाशा इन लोगों को बंद करना चाहिए। ये लोग दरअसल राई का पहाड़ बना रहे हैं। जब आपने तय कर लिया है भाई किसी तरीके से, क्यों? क्योंकि बजट के ऊपर डिस्कशन होगा, सरकार अपनी तरफ से अपनी बात कहेगी, आप उसके ऊपर जवाब दे नहीं पाओगे, तो आपको एक मौका मिल गया भाई। ये देखिए, एक तो मैं देख रहा था कि भाई हिंडनबर्ग का के बारे में जब ये राहुल गांधी यात्रा पे चल रहे थे, उसी दौरान ये खुद ही ट्वीट कर रहे हैं कि जब ये प्रशांत भूषण वकील, ये टुकड़े टुकड़े गैंग के वकील, ये राहुल के साथ पैदल चल रहे हैं, तो वो बता रहे कि ये तो बुलबुला है, किसी दिन भी फट सकता है। तो भाई पहले से तुम लोगों को मालूम था, पहले से प्लानिंग की हुई थी। और ये हर बार, चाहे वो पेगासस का जो वायरस हो, चाहे वो लोया का मसला हो, चाहे वो राफेल का मसला हो, ये हर बार जब भी संसद की शुरुआत होती है उसके दो दिन पहले इस तरह की रिपोर्ट, ये हिट जॉब एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी कि हिंदुस्तान को नीचे दिखाना है। और इसमें ये देशद्रोही विपक्ष ये इसमें शरीक हो जाता है, इसमें हिस्सेदार बन जाता है। तो ये सिलसिला अगर आपको ऐसा लगता है कि संसद को रोक देने से विपक्ष के लोगों को जनता का समर्थन मिल जाएगा, झूठ को आप सच साबित कर देंगे, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। वो पॉसिबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये पब्लिक है, ये सब जान रही है कि किसका क्या हो रहा है। और ये डिस्कशन से इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि इनका जो बेसिक प्रीमाइस था कि भाई पार्लियामेंट में कोई चीज इशू डिस्कस करना है तो लार्जर सोसाइटी के लार्जर लोगों को अफेक्ट करने वाला मुद्दा होना चाहिए। और इन्होंने SBI और LIC का मसला उठाया। अब LIC ने कह दिया कि भाई हमारा कोई नुकसान नहीं हो रहा है, नुकसान इसलिए नहीं हो रहा है, किसी का भी पैसा उसमें नहीं जा रहा है, क्योंकि हम तो बाजार में 40 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रखे हैं और उस 40 लाख करोड़ में मात्र एक फीसदी से भी कम 0.97% हमने अडानी में इन्वेस्ट कर रखा है, और जिसमें हमने इन्वेस्ट कर रखा है वो भी अभी फायदे में चल रहा है, 26% इतना सब कुछ होने के बावजूद। अब उल्टा सवाल इनसे जब पूछा जाएगा कि भाई आपके इस हिट जॉब की वजह से, आपके हंगामे की वजह से LIC और अडानी का शेयर का जो प्राइस है वो नीचे गया है, तो इसके लिए तो जिम्मेदार कौन है? अगर कुछ लोगों को नुकसान होगा भी तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है? ये हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जिसको आप गीता और कुरान मान रहे हो, और आपको यह भी बताना पड़ेगा कि भाई आप लगातार ये जो हंगामा कर रहे हो और रोज जो शेयर डाउन हो रहा है, तो इसमें भी आपको ये करना पड़ेगा। SBI की तरफ से बयान आ गया कि हमारे बैंकिंग सिस्टम में कुछ नहीं होने वाला, हमने बहुत ही एक फीसदी के आसपास जो है हमारा स्टेक उसमें लगा हुआ है। RBI ने कह दिया कि भाई हमारा बैंकिंग सिस्टम बिल्कुल सही है। सरकार ने कह दिया भाई स्टॉक एक्सचेंज में हजारों हजार कंपनियां हैं, साल भर में ऐसे कई बार 40-50 बार इस तरह के सिचुएशंस आते हैं कि जब किसी कंपनी का शेयर बढ़ जाता है या फिर गिर जाता है। ये हर बार क्या उसके ऊपर संसद में डिस्कशन होगा? तो ये विपक्ष पथभ्रष्ट हो गया है, डिसओरिएंटेड हो गया है, इनको समझ में नहीं आ रहा है कि 2024 में कौन सा मुद्दा उठाया जाए, और इसलिए ये हर चीज के ऊपर कुछ न कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। They are testing water I think कि भाई कौन से मुद्दे को मोदी के खिलाफ चिपकाया जाए ताकि कुछ मसले को उठाकर जनता के सामने वो मुंह दिखा सके कि विपक्ष पांच साल तक क्या किया, और उसी की तलाश है ये। ये पूरा ये जो विवाद है ये मिथ्या, झूठ और अफवाह के ऊपर आधारित है, इसलिए विपक्ष को अपनी रणनीति फिर से तय करनी पड़ेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद सर इस खास अपडेट के लिए। इस खबर में बस इतना ही। कैमरा पर्सन राजकुमार के साथ मैं सृष्टि, नमस्कार।